नमस्ते, मैं Vaidya Amol Patil, Tapasya health and wellness की स्वास्थ्य श्रृंखला में आप सबका फिर से स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे फल दैट इज़ फ्रूट्स के बारे में। आजकल बहुत से लोगों को इस बारे में कन्फ्यूजन है कि हमें कौन सा फ्रूट खाना चाहिए, कौन सा नहीं खाना चाहिए, फल खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। अब आपको पता होगा कि हम पिछले 25 सालों से ये सुन रहे हैं an apple a day keeps doctor away मतलब आप अगर रोज़ एक एप्पल खाएंगे तो आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इसकी वास्तविकता क्या है? हमने 25 साल से एप्पल खाया हुआ है तो क्या हमें डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ा है? उल्टा इसका रिज़ल्ट ये हो गया है कि आज भारत जो है डायबिटीज़ का कैपिटल बन चुका है। तो कौन सा फल खाना चाहिए, कौन सा नहीं खाना चाहिए, इसके बारे में जानकारी लेना और हमें खुद से उसको लॉजिकली समझ लेना बहुत ज़रूरी है। जो एप्पल एक जून या जुलाई से लेके दिसंबर का फल था, वो आज पूरे साल भर मिलता है। तो बाकी के छः महीने जब उसका सीज़न नहीं है, तब वो कहाँ से मिलता है, वो कहाँ से आता है? आप सबको तो पता ही होगा कि ये जो फल आता है एप्पल बाकी के महीनों में, ये एक तो जो प्रिजर्व किया हुआ है ग्रीन हाउसेस में, सॉरी स्टोरेजेस में, कोल्ड स्टोरेजेस में, वहाँ से आता है। और ये ज़्यादातर इसका जो अपना शिमला का मार्केट है, इंडिया का मार्केट है, जहाँ पे एप्पल सेब उगता है, वो हमें सफिशिएंट नहीं है इंडिया के मार्केट के लिए। तो ज़्यादातर जो एप्पल है वो यूरोपियन कंट्री से आता है। अब ये जो आता है उसको स्टोर किया जाता है और बाद में हमें छः महीना उसको खिलाया जाता है। अब हमें ये समझ लेना चाहिए कि हम अगर कोई एक चीज़ को भी बासी खाने के लिए हम लोग ये समझ लेते हैं कि नहीं खाना चाहिए, तब ये छः छः महीना रखा हुआ फ्रूट हम क्यों खा रहे हैं? दैट इज़ वन. दूसरी बात ऐसा है, निसर्ग के बारे में अगर, प्रकृति के बारे में अगर हम लोग जानना चाहते हैं तो प्रकृति हमें जो फूल, जो फ्रूट जिस महीने में देता है, जिस सीज़न में देता है, हमें वही खाना चाहिए। जिस सीज़न में वो फल ही नहीं आता है तो उसे हमें क्यों खाना चाहिए? एक उदाहरण लेके चलते हैं। समझिए कि आम जो है, मैंगो, वो जो सिर्फ अप्रैल मई महीने में पका हुआ आम हमें आता है, उस सीज़न में हम लोग उसको भरपूर खाते हैं। क्या हमें अगर उसको पूरे साल भर अगर प्रोवाइड किया जाए तो क्या हम उसे साल भर खाना चाहिए? वो गलत होगा। अगर हम मतलब पहली बारिश के बाद हम लोग ट्रेडिशन के हिसाब से आम खाना बंद कर देते हैं, क्योंकि पहली बारिश के बाद अगर हम आम खाते हैं तो वो हजम नहीं होता है और उससे हमें तकलीफ़ें होती हैं। इसलिए इसी को अगर देखा जाए, जो सीज़न में जो फ्रूट आता है बस उसी समय वो फ्रूट खाना चाहिए। जैसे आम के सीज़न के बाद जामुन का सीज़न आता है, तब जामुन खाना चाहिए। उसी वक्त हम जिसको करवंद कहते हैं वो खाना चाहिए। सो ये फ्रूट सीज़न के हिसाब से खाना चाहिए। अब फ्रूट किसको खाना चाहिए रेगुलरली? वो सबसे इम्पोर्टेंट इसके खाने लायक जो है वो है बच्चे, मतलब ग्रोइंग एज जो होता है उसमें फल फ्रूट रोज़ खाया तो भी कोई तकलीफ़ नहीं सीज़न के अनुसार। अब कुछ कुछ फ्रूट्स ऐसे होते हैं जो हमें बारह महीना उपलब्ध रहता है, जैसे केला है, जैसे कभी-कभी अनार भी आजकल हमेशा मिलता है। तो उन फलों को हमें हमेशा खाया तो कभी-कभी चलता है, हमेशा का मतलब रोज़ नहीं होता है, तो उसको भी हमें वेरिएशन करना चाहिए। समझिए आप केला बारह महीना मिलता है इसलिए रोज़ केला खाएंगे तो आपको कफ बनेगा, आपको सर्दी खांसी की तकलीफ़ें बढ़ेगी, आपको एलर्जिक राइनाइटिस बढ़ेगा। तो ये सब बढ़ने की वजह से आपको समझ लेना चाहिए कि ये रोज़ खाने लायक नहीं है। तो उसके गुण अगर समझ लें तो कौन से सीज़न में उसको खाना चाहिए ये हमें समझ में आता है। जैसे मैंने बताया कि ग्रोइंग एज में बच्चों को हमेशा फल खाना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक बार हम 25 की उम्र के बाद के हो जाए और हमारा जो खेलकूद है, जो एक्सरसाइज है, जो वर्कआउट है, उतना ज़्यादा नहीं होता है जो एक ग्रोइंग एज में होता है, तब हमें उसको रेस्ट्रिक्ट कर देना चाहिए। क्योंकि जैसे प्राचीन काल में बताया गया कि फल कैसे खाना चाहिए, तो उसको ऐसे बताया गया कि आप जाओ, जंगल में जाओ या फिर पेड़ में जाओ, आप चल के जाओ, पेड़ पर चढ़ो, फल निकालो और खाओ। लेकिन आज ऐसा नहीं होता है। आज हमें जो फल मिलता है वो रेडीमेड मार्केट में मिलता है। हम गाड़ी पे जाते हैं, फल को उठाते हैं और घर पे आके गाड़ी पे आते हैं, घर पे खाते हैं। बाकी हमारा क्या काम क्या होता है, ज़्यादातर लोगों का काम तो आजकल कुर्सी में बैठ के ही होता है या फिर गाड़ी में बैठ के ही होता है। तो अपना जो फिजिकल एक्सर्शन होता है, फिजिकली हमें जितना एक्सर्ट करना चाहिए वो होता नहीं है, लेकिन फल हमें लगता है फल उतना ही खाना चाहिए। ये मिस एक बैलेंस बिगड़ जाता है इससे। इसीलिए जो एक बार ग्रोइंग एज ख़त्म हो गया 25 साल की उम्र के बाद, जिनका वर्कआउट ज़्यादा नहीं है, समझो दिन में एक आध घंटा वर्कआउट कर लेते हैं, उसको हम ज़्यादा एक्सर्शन या वर्कआउट नहीं कह सकते हैं। ऐसी कंडीशन में हमें रोज़ फल नहीं खाना चाहिए। तो कब खाना चाहिए? तो हफ्ते में एक आध बार, दो बार इतना खाए तो भी सफिशिएंट होता है। और जनरली ऐसा करना चाहिए कि जब आप फल खाते हैं तब आप सिर्फ फल खाइए, मतलब आप जैसे ब्रेकफास्ट में फल खा लिया या फिर इवनिंग के समय फल खा लिया, तब सिर्फ फल खाइए। अब बहुत लोगों को ऐसी आदत होती है कि खाना खाने के बाद फल खाते हैं, वो बहुत रॉन्ग कंसेप्ट है। खाना खाने के बाद अगर हम ट्रेडिशनली सोचते हैं हम क्या खाते हैं, इंडियन ट्रेडिशन में क्या खाते हैं, खाना खाने के बाद या तो हम मुखवास खाते हैं, सौंफ खाते हैं, पान खाते हैं। तो ये क्यों यही खाते हैं? क्योंकि खाना जो खाते हैं हम लोग उसको पचाने वाली चीज़ खाना खाने के बाद खानी होती है, ना कि हम कोई हैवी चीज़ उसके बाद खाएं। फल और फ्रूट तो बहुत हैवी होता है, इसलिए उसको खाना खाने के बाद नहीं खाना चाहिए। दूसरी बात ऐसा है, आजकल एक बहुत उल्टा तरीका मैंने देखा है, जो लोगों को ऑलरेडी डायबिटीज़ है उन लोगों को ये समझ में नहीं आता है कि हमें फल खाना चाहिए कि नहीं खाना चाहिए। और ज़्यादातर लोग बहुत ज़्यादा फ्रूट खाते हैं ये समझ के कि फ्रूट सेहत के लिए अच्छा होता है।
फ्रूट सेहत के लिए अच्छा होता है इन what term, कैसे अच्छा होता है उसको भी तो समझ लेना चाहिए। फल में, किसी भी फ्रूट में फ्रुक्टोज होता है, फ्रुक्टोज डायरेक्टली कन्वर्ट होता है ग्लूकोज में, मतलब जिससे आप परहेज़ कर रहे हैं, आप चाय में एक शक, एक चम्मच शक्कर भी नहीं डाल रहे हैं इसकी वजह से, और एक तरफ से आप फल खा रहे हैं, तो उसका मतलब क्या हुआ? तो डायबिटिक लोगों को आपको ऐसे फ्रूट नहीं खाने चाहिए जो मीठे हैं। तो कुछ कुछ लोग पूछते हैं फिर हम केला खाएं तो चलेगा क्या, फिर एप्पल खाएं तो चलेगा क्या, एप्पल तो अच्छा होता है। एप्पल अच्छा होता है बुरा होता है सवाल नहीं है, एप्पल मीठा होता है या नहीं होता है, क्या एप्पल कड़वा होता है, क्या तीखा होता है? नहीं होता है, एप्पल मीठा ही होता है। अगर मीठा है तो उसको नहीं खाना चाहिए। उसमें अब आ, कुछ लोग बोलते हैं मैं संतरा मौसम्बी ज़्यादा खाता हूँ, संतरा मौसम्बी थोड़ा खट्टा होता है लेकिन फिर भी मीठा होता है। इसी आ, फलों में अगर आप डायबिटीज़ लोगों को देखेंगे तो वो है, एक है जामुन, उनके लिए अच्छा होता है फ्रूट। अब अच्छा होता है इसका ये मतलब नहीं है फिर आप उसको प्रिजर्व करो कहीं पे और साल भर खाओ, उसका ये मतलब नहीं होता है। उसके बाद जिसको संस्कृत में कहते हैं कपित्थ, मतलब कवट, जो कवट की बर्फ़ी बनती है उसमें शक्कर नहीं डालनी चाहिए, लेकिन कवट जो होता है वो डायबिटीज़ के लोगों के लिए अच्छा होता है। करवंद जिसको हम कहते हैं, करवंद अच्छा होता है, जिसको संस्कृत में करमर्द कहते हैं, वो अच्छा होता है। कभी-कभी इन लोगों को, डायबिटीज़ के लोगों को, क्योंकि शक्कर कम करने की दवाएं चलती रहती है, इसलिए थोड़ा मेंटेन करने के लिए, एनर्जी देने के लिए अनार जो है वो सबसे अच्छा फ्रूट होता है कभी-कभी खाने के लिए, लेकिन उसमें भी शुगर है, लेकिन इन सब में सबसे सेफ अगर है तो वो है अनार। अब कुछ-कुछ लोग पूछते हैं कि फिर पेरू खाऊं क्या, गावा खाऊं क्या, लेकिन गावा भी तो मीठा ही होता है, थोड़ा उसमें एक पंजन टेस्ट रहता है, एस्ट्रिंजेंट टेस्ट रहता है, लेकिन फिर भी वो मीठा रहता है। अब आजकल जो गावा मिलता है वो हाइब्रिडाइज्ड है, देसी तो मिलता ही नहीं है, फिर भी वो देसी अगर उसका कवरिंग खाया जाए, उसका पल्प निकाल के, तो भी एक तरह से सेफ़ है, नहीं ऐसा नहीं। लेकिन इसके बावजूद डायबिटीज़ के लोगों के लिए कोई भी फ्रूट उतना सेफ़ नहीं है जितना लोग समझ रहे हैं। और इसके बाद आता है फल का जो पार्ट है वो फॉरेन फ्रूट्स का, मतलब एवाकाडो है, कीवी है, ड्रैगन फ्रूट है। आजकल तो अपने यहाँ पे ड्रैगन फ्रूट की खेती होने लगी है। मैं हैरान हूँ ये जानकर, लेकिन हमारे लोगों ने कभी करबन का इम्पोर्टेंस नहीं समझा, कभी जामुन का इम्पोर्टेंस नहीं समझा, एक कवट का इम्पोर्टेंस नहीं समझा, बेल का इम्पोर्टेंस नहीं समझा। इसकी खेती नहीं होती है और इस इसको खाने के लिए कोई प्रमोट नहीं करता है, क्योंकि इसका एक कमर्शलाइजेशन नहीं है, क्योंकि उसका एक लॉबी नहीं है बनने वाला और इसको बेचने वाला। इसलिए इस बिज़नेस के कॉन्सेप्ट को आप समझिए कि हमारे माथे क्या मार रहे हैं लोग और हमें कौन सा फॉलो करना चाहिए, कौन सा नहीं फॉलो करना चाहिए। अब आयुर्वेद की बात करें तो आयुर्वेद में ऐसा बताया गया है, जब भी आपको आंवला का सीज़न आता है तब आंवला आप फ्रूट समझ के खा लीजिए। तब इस सीज़न में जब आंवला अच्छे से मार्केट में ताज़ा मिलता है तभी उसको खाइए, तब उसको पाउडर बना के ये बना के साल भर खाने की ज़रूरत नहीं है।
आंवला को प्रिजर्व करने करके खाने की एक ही एक ही तरीका है, वो है च्यवनप्राश। और च्यवनप्राश आपको जब खाना है तो आप कभी भी बिंदास आपके वैद्य के सलाह से ही खाइए, खुद ब खुद अपने आप से बिल्कुल मत खाइए, वो एडवर्टाइज दिखाते हैं इसलिए, क्योंकि च्यवनप्राश भी उसमें 48 जो जड़ी बूटियाँ बताते हैं वो 48 मसाले होते हैं। वो मसाले आपको सूट करते हैं कि नहीं वो भी देखना पड़ता है। तो उस एडवर्टाइज़ के पीछे जाके आप कुछ भी मत करिए, जो भी करना है आप अपने वैद्य के सलाह से ही करिए। जो भी आप खाते पीते हैं, जो भी आपके पेट में जाता है, उसका संबंध सीधे से सीधे आपके आरोग्य से रहता है, आपके हेल्थ से रहता है। तो आप हर चीज़ को एक बार वेरीफाई कर लीजिए, कंफर्म कर लीजिए आपके वैद्य से, और उसी के बाद उसको फॉलो करिए। धन्यवाद।